इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगे कि आप घर पे कैसे फ्लॉड्लेस स्किन पास सकते हो सिर्फ एक फेस पैक के तुरू तो चलो इससे बनाना स्टार्ट करते हैं वीडियो चालो करने से पहले प्लीस लाइक शेर एंड सबस्क्राइब टू मैं चानल तो चलो स्टार्ट क जीडने से पहले अच्छे से वाश कर लेंगे और आलू को चीलने के बाद भी एक बार उस कर लेंगे यह मैंने वाश कर लिया है नेक्स्ट हम आलू को कदja करेंगे यहाँ पर मैं एक आलू का फ्रिज पैक बना रही हूँ आप इसे फ्रिज में रखकर भी यूज़ कर सकते हैं इसकी लाइफ टाइम सेवन डेज है आलू को कद्दूकस करने के बाद अब हम कोई भी बर्तन लेकर उसमें आलू को डाल लेंगे यहाँ पर मैंने एक आलू के लिए आदा कब दूद लिया है अब हम इसे भी डाल के मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद हम इसे लो फ्लेम में कम से कम 10 में तक पका लेंगे और जब हम इसे पकाएंगे तो आप इसे लगातार चलाते रहिएगा 10 में तक पकाने के बाद हम इसे थंडा होने के लिए रख देंगे नेक्स हमने यहां पर लिया है डव सोप आप इसे भी कद्दुकश कर लीजिएगा अगर आपके पास डव सोप नहीं है तो आप कोई भी सोप यूज़ कर सकते हो नेक्स्ट हमारा आलू और दूद का मिक्स्चर थंडा हो चुका है अब हम इसमें एड करेंगे सोप और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसे मिलाने के बाद अब हम इसे मिक्सी में डाल कर एक बार के लिए चला देंगे हमें इसे ठिक नहीं करना है थोड़ा अख़्ा ही रहना चाहिए निक्स में इसमें आड किया है नीबू और इसे एक बार के लिए ग्राइन से लिया है इसकी कांसिस्टेंसी कुछ इस तरीके से होना चाहिए आप इसे वीक में दो से तीन बार यूज़ करके देखिए आपको इसका रिवर्ड ज़रूर मिलेगा और अगर आपने इसे एक बार बनाया है आप इसको सेवें डेस तक प्रिज में रखकर यूज़ कर सकते हो इसे यूज़ करने के बाद आप थंडे पानी से धुल लेना इसे हमें लगाने के बाद 20 मिट तक रखना है इसके बाद हम इसे वाश कर लेंगे आप फुल बॉड़ी पर इसे यूज़ कर सकते हो और फेस पर भी यूज़ कर सकते हो इसकी कोई साइड एफेक्ट नहीं है बिकॉस इसमें मिल्क है और बहुत से लोग ऐसा सोचेंगे कि इसमें सोप है तो इसे 15 मिट तक फेस पर रखना अच्छा नहीं होगा बट ऐसा कुछ नहीं है इसमें मिल्क है कोई साइड एफेक्ट नहीं है इसके तो बस इतना ही था इस वीडियो में वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक शेर और सबस्क्राइब टो मै चानल मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तिल देन टेक कैर अल्ला हाफिज